नमस्कार दोस्तों, agriculture Exam Guru में आपका स्वागत है। आज हम Bsc agriculture 4th semester का जो हमारा सब्जेक्ट है agri informatics, उस सब्जेक्ट के बारे में आपको बताएंगे। टॉपिक हमारा रहेगा world wide web, जिसको शॉर्ट फॉर्म में www भी कहा जाता है। तो शुरू करते हैं world wide web. World wide web क्या है? सर्वप्रथम www का आविष्कार 1989 में CERN सर्न संस्था के वैज्ञानिक टिम बर्नर ली ने किया था। इसमें वेब पेजेस, इस वेब पेजेस में टेक्स्ट, इमेज, वीडियो और भी अन्य मल्टीमीडिया जैसे फंक्शन होते हैं, जिनको वेब ब्राउज़र की सहायता से हम यूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं, तथा हाइपरलिंक की सहायता से उनके मध्य में संचालन किया जा सकता है। यह एक प्रकार का डेटाबेस है जो पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है। हाइपरलिंक क्या होता है इसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। internet द्वारा उपलब्ध इस सेवा के द्वारा कोई भी व्यक्ति अपनी संस्थान, अपनी कंपनी या अपने प्रोडक्ट के का इंफॉर्मेशन पूरे वर्ल्ड में दे सकता है, जिससे पूरे विश्व में यूज़र, उपभोक्ता कहीं से भी बैठकर internet की सहायता से उसके उत्पादन को या उसकी संस्था या जो भी वो इंफॉर्मेशन डालता है नेट पर, वो हम यूज़ कर सकते हैं, कहीं से भी उसका प्रयोग कर सकते हैं। उसके लिए उसको internet पर अपना एक वेब पेज बनवाना होता है, जिसके लिए उस वेब पेज के लिए उसको एक शुल्क देना होता है। वेब पेज में HTML, जिसका फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, भाषा में लिखे होते हैं। इसका जो दूसरा नाम है www का, वो W3C कहा जाता है। प्रत्येक वेबसाइट का अपना एक अनुपम पता होता है जिसको URL कहा जाता है। URL की फुल फॉर्म है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। इस एड्रेस का प्रयोग करके यूजर द्वारा किसी वेबसाइट को खोल सकते हैं। किसी वेबसाइट का पूरा पता URL कहलाता है। आप देखते हैं जब भी आप कोई वेबसाइट खोलते हैं तो उसमें HTTP और हाइफन, उसके बाद www और उसके बाद वेबसाइट का नाम होता है, तो इसको हम पूरा कहते हैं URL। किसी भी वेबसाइट का एड्रेस प्राय HTTP अक्षरों से प्रारंभ होता है, शुरू होता है। HTTP का अर्थ होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। यह प्रोटोकॉल को कुछ और भी बोल सकते हैं, क्या बोलते हैं आगे हम बताते हैं। प्रोटोकॉल के पश्चात इसमें हाइफन लगा रहता है, कोलन हाइफन का चिन्ह लगाता है, उसके बाद उसमें वेबसाइट का नाम होता है।
वेबसाइट पर पहुंचना है, विजिटिंग वेबसाइट। यदि हमको किसी एक ऐसी वेबसाइट से सूचना प्राप्त करनी है जिनका पता हमें मालूम है, उसका पता हमें यूआरएल हमें उस पता है, तो उस वेब तक पहुंचने की विधि निम्नलिखित होती है। सर्वप्रथम हमें अपने सिस्टम में सिस्टम में स्टार्ट प्रोग्राम पे जाना होता है। उसके बाद प्रोग्राम में internet एक्सप्लोरर का एक लोगो रहता है, उस पर हमको क्लिक करना होता है। या फिर डेस्कटॉप पर भी आप देख सकते हैं internet एक्सप्लोरर का आइकन लगा रहता है, उस पर आप दो बार क्लिक करके internet एक्सप्लोरर को चला सकते हैं, शुरू कर सकते हैं। Internet एक्सप्लोरर एड्रेस बार पर, internet एक्सप्लोरर की एड्रेस बार पर उस वेबसाइट का पता हमें डालना होता है जिसके बारे में हम सूचना चाहते हैं। हम डाल सकते हैं जैसे www.yahoo.com है या फिर www.google.com है, जिसका जो भी हमें एड्रेस डालना है उस पर डालकर हम उसका होम पेज खोल सकते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अगला है हमारा internet तथा world wide web में अंतर। Internet एक विस्तृत विषय है जो पूरे संसार में फैला है। इसकी सूचना पूरे संसार में हम कहीं भी ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं, उसका यूज़ कर सकते हैं। और world wide web इसका एक भाग होता है। Internet द्वारा प्राप्त होने वाली एक ये ऐसी सुविधा है world wide web, जिसके द्वारा विभिन्न विषयों से संबंधित सूचनाएं प्राप्त की जा सकती हैं। World wide web से हम किसी भी विषय की संबंधित सूचना प्राप्त करते हैं और internet से हम किसी भी जानकारी को, इंफॉर्मेशन को पूरे वर्ल्ड में कहीं पर भी प्राप्त कर सकते हैं। Internet आपस में जुड़े हुए कंप्यूटरों का समूह होता है। World wide web पेजों की सहायता से इन कंप्यूटरों को विभिन्न विषयों से संबंधित सूचनाएं उपलब्ध कराता है। WW का काम होता है सूचनाएं उपलब्ध करवाना और internet यह एक बहुत बड़ा ऐसा सब्जेक्ट है जहां पूरी इंफॉर्मेशन रहती है। ये हो गया हमारा internet और world wide web में अंतर। अभी हमारा सर्च इंजन। सर्च इंजन क्या है? यह एक ऐसी तकनीक है जिसकी सहायता से किसी भी विषय से संबंधित सूचनाएं आसानी से कम समय में WWW पर मिल जाती है, यानी world wide web पर मिल जाती है। भारत में सर्वप्रथम सर्च इंजन याहू नाम से उन्नीस सौ चौरानवे में बना था।
सर्च इंजन एक प्रकार का कंप्यूटर प्रोग्राम होता है जिस पर बहुत सारी वेबसाइट की जो सूचना उपलब्ध होती हैं, जिसको थोड़े थोड़े समय पर अपडेट किया जाता है, जिससे जो हमारे यूज़र हैं, उपयोगकर्ता हैं, उनको नई नई जानकारी मिलती रहे। कुछ सर्च इंजनों के नाम आगे लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं, जैसे W W W dot Google dot com है और W W W Yahoo dot com है, और भी सारे यहाँ पे जो लिंक दिए हुए हैं वो सब सर्च इंजन है। और इनके आगे आप देख सकते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू के आगे एच टी टी कोलन और दो हाइफन लगे होते हैं। इस पूरे ये जो वर्ड लिखा हुआ है इसको हम लोग यू आर एल कहते हैं, इसको यू आर एल कहते हैं हम लोग। और ये सर्च इंजनों के नाम हैं Google dot com, Yahoo, Rediffmail है, लाइकस है, अल्टाविस्टा और खोज डॉट कॉम। सर्च इंजन का प्रयोग, use of search engine. Search engine का प्रयोग हम कैसे करते हैं? यदि internet द्वारा किसी सूचना को प्राप्त करने के लिए हमको उस सूचना से संबंध वेबसाइट का पता नहीं होता है तो सर्च इंजन की सहायता से वह सूचना प्राप्त की जा सकती है। जैसे कि आप लोग देखते हैं, हम लोग जब गूगल चलाते हैं तो गूगल में हमें किसी भी सब्जेक्ट या किसी भी वेबसाइट का अगर हमें एड्रेस नहीं पता होता है तो हम लोग क्या करते हैं, गूगल पर जो सर्च का जो आइकन आता है सर्च बॉक्स का, वहाँ पर हम अपना सब्जेक्ट डालकर सर्च कर देते हैं और उस सब्जेक्ट से रिलेटेड गूगल हमें सारी इन्फॉर्मेशन दे देता है। Internet पर सूचना प्राप्त करने की विधि जो है वो हमने आपको बताई। अब आगे आता है हमारा सर्च इंजन द्वारा सूचनाओं की खोज। सर्च इंजन द्वारा जो इन्फॉर्मेशन है उसकी खोज कैसे कैसे की जाती है। सबसे पहले सर्च इंजन को खोलते हैं, जैसे हमने गूगल को खोला, उसके बाद हम लोग उसमें गूगल डॉट कॉम टाइप करते हैं। टाइप करने के बाद उसको एंटर दबाते हैं, हमारा गूगल का होम पेज खुल जाता है। होम पेज खुलने के बाद वहाँ पर एक सर्च का आइकन आता है, टेक्स्ट टेक्स्ट बॉक्स का। उस पर हम अपनी सूचना, कोई सी भी सूचना जो यूज़र या उपभोक्ता जिस सब्जेक्ट के बारे में सूचना चाहता है वो अपना डाल सकता है उसका सब्जेक्ट, और फिर गूगल सर्च बटन को दबाना होता है, क्लिक करना होता है, एंटर करना होता है। उसके बाद सर्च शुरू हो जाती है और गूगल उस सब्जेक्ट से रिलेटेड सारी जो खोज है वो सब दे देता है।
अगला है हमारा टेलनेट। टेलनेट क्या है? टेलनेट एक ऐसा कम्युनिकेशन सिस्टम है, संचार सुविधा है जो internet की सहायता से प्राप्त होती है। इस सुविधा से हमें अपने से दूर किसी भी स्थान पर रखे कंप्यूटर सिस्टम में उपलब्ध सूचनाओं का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे यदि कोई पुस्तकालय, कोई लाइब्रेरी अगर internet से जुड़ी हुई है तो हम internet टेल टेलनेट की सहायता से उस पुस्तकालय से संबंधित कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। या किसी कंपनी में, कंपनी अगर या कोई कंपनी अगर internet से जुड़ी हुई है तो हम internet की सहायता से उस कंपनी की लोकेशन, उस कंपनी की प्रोडक्ट या उस कंपनी के बारे में सर्च करके उस कंपनी का पता कर सकते हैं कि वो कंपनी किस चीज़ की है, क्या काम करती है। आगे हमारा आर्ची। Internet द्वारा उपलब्ध इस सुविधा की सहायता से हम यह पता लगा सकते हैं कि कोई सूचना कहाँ पर है, उसका लोकेशन पता लगा सकते हैं कि सूचना किस जगह है और उसको सूचना को खोज सकते हैं। यह है हमारा आर्ची। अगला आता है हमारा ग्रोफर। ग्रोफर क्या काम करता है? यह यह एक ऐसी सुविधा है जिसकी सहायता से किसी सूचना की स्थिति का पता लग लग जाता है कि उस स्थिति उस कहाँ पर है, अधूरे हालात में है, उसका डेटा इंफॉर्मेशन के बारे में पता चल जाता है और बस इससे सूचना का ही पता चलता है, बाकी और कोई काम नहीं होता ग्रोफर से। अगला आता है हमारा फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ये क्या है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल? Internet की इस सेवा के द्वारा internet का जो उपयोगकर्ता होते हैं यूज़र, एक कंप्यूटर से किसी फाइल को दूसरे कंप्यूटर पर स्थानांतरित कर सकते हैं। फाइल में किसी प्रकार की डिजिटल सूचना हो सकती है, जैसे डॉक्यूमेंट है, इमेज है, पीपीटी है आदि, और बहुत सारी चीज़ हो सकती हैं। एफटीपी के द्वारा जैसे <clears throat> किसी कंपनी का या किसी फैक्ट्री या आ, कोई कॉलेज का जिस जहाँ पर कई सारे कंप्यूटर रखे होते हैं, उसमें हम फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल की सहायता से दूसरे कंप्यूटर का जो डाटा होता है उसको हम अपने कंप्यूटर में देख सकते हैं, उसको ले सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं। ये होता है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। अगला आता है हमारा ब्राउज़र। ब्राउज़र क्या है?
वेब ब्राउज़र यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसमें सूचना साधनों, इंफॉर्मेशन रिसोर्स जो होते हैं उनको world wide web पर पुनः प्रस्तुत किया जाता है और उनको चलाया जाता है, उनको यूज़ किया जाता है। ब्राउज़र की सहायता से हम internet पर उपलब्ध वेबसाइट को खोल सकते हैं। जो ब्राउज़र होता है उस पर हम internet की सहायता से उसको यूज़ कर सकते हैं और वेबसाइट को खोल सकते हैं। Internet पर वेब पेज में रखी सूचनाओं को ब्राउज़र की सहायता से पढ़ने को वेब ब्राउजिंग कहा जाता है। हिस्ट्री लिस्ट में पेज का पता लगाने की विधि। हमें देखना है कि अगर हम अपने सर्च इंजन में या अपने ब्राउज़र में, अपने internet एक्सप्लोरर में हमने जो आज क्या-क्या देखा है, आज क्या-क्या यूज़ किया, उसकी हिस्ट्री का पता कैसे लगाएं। तो सबसे पहले हम internet एक्सप्लोरर पर क्लिक करते हैं। उसके बाद हिस्ट्री बटन को क्लिक करते हैं। हिस्ट्री बटन क्लिक करने के बाद internet एक्सप्लोरर स्क्रीन के बाएं ओर हिस्ट्री बार को खोल देता है। उसके बाद हिस्ट्री बार में खोजने में लगने वाले समय को क्लिक करना पड़ता है। उदाहरण, आज आपने जैसे कोई आज वेबसाइट जो आपने विजिट की गई है उसमें सारी वेबसाइट दिखा देता है, आज की डेट का, कल की डेट का और एक हफ्ते की डेट का जो जो है आपको जो देखना है वो देख सकते हैं। और जो आपको डिलीट करना है उस पर आप क्लिक करके उस डिलीट कर सकते हैं। क्लिक करके आप एंटर करिए तो वो डिलीट हो जाता है। ये हो गया आज हमारा world wide web. और आपसे निवेदन है कि हमारा ये पूरा वीडियो देखें। जब तक आप पूरा वीडियो हमारा world wide web का नहीं देखेंगे तब तक आपको पूरा समझ में नहीं आएगा। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।